म्यूजिक लेकर चैनल में जबकर स्वागत है मैं सुलेल कुमाराद फिर से आपके लिए लेकर हाज रूए एक इंट्रेस्टिंग वीडियो तो आज हम बात करेंगे MI के एक बैक के बारे में जो की MI ने अभी अभी इंडिया में लोच किया है जिसका मोडल नेम रहता है MI Step Out Backpack तो आज हम इसकी अन्बोक्सिंग करेंगे किस तरह हैं किसमें एक एक एंपार्टमेंट है कितने प्राइस में है क्या हमें खरिदना चाहिए नहीं वो सभी बातें आज हम जानेंगे इस वीडियो में तो जानने के लिए देखते हैं इस वीडियो को तो कुछ इस तरह हैं कि हमें MI की पैक्टिंग देखने को मिल जाती है तो चलिए इस पैक्टिंग को अन्पैक करके देखते हैं कि हमारा जो MI bag है वो किस तरह हैं का रहता है तो मैं इस Packing को फार देता हूं तो पुछे तरहीं पैकिंग में हमें ये फर्तर बैक देने को में जाता है तो इसके अंदर भी एक Packing दी गई है तो इस Packing के ऊपर कुछ Detail Mention है वो मैं आपको बता देता हूं तरहीं कि इसका प्राइज कितना है इस पर प्राइस मेंशन है लगबग 4090 रुपए और उस पर बैक का मोडल ने में लिखा हुआ है MI Step Out Backpack और इसमें किया कंटेंट्स रहता है किस तरह किस तरह किस तरह किस तरह किस तरह के यूज किया हुआ है जैसे कि फैब्रीक, पॉलिस्टर, लाइनिंग, पॉलिस्टर, कुछ इस तरह हैं इस पैकिंग को अन्पैक कर लेते हैं तो कुछ इस तरह का हमारा ये बैक रहता है तो चलिए अब हम इस बैक की डिटेल के बारे में जाल लेते हैं कि किस तरह है कि इसमें परट्मेंट में को में देखने का मिलेंगे और किस तरह है कि हमारे यह वैता है यहां पर इं Henderson ने लोगो बनाया हुआ है तर lawsuit के बाद एक हमें बीच में जीप देखने को मिल जाती है जो कि हमारी कोई इक अक्सेस के लिए अपना पाउर बैंक बगएरा रख सकती है या फिर कुछ और गैजेट होते हैं उनको असानी से प्लेज़ कर पाते हैं तो मैं आपको एक बार इसमें कोई गैजेट रखके दिखा तो कुछ इस तरह से हम इसमें कुछ हलकी हुल की चीज़ हैं और फिर क्विक एक्सिस के जिस रख पाएंगे जैनुस के बाद नीचे के तरफ हमें इसमें मेन कंपार्टमेंट देखने को मिल जाता है तो चोड़ चलिए इसको उपन कर लेते हैं तो उपन करने के बाद कुछ इस तरह का हमें एक कंपार्टमेंट देखने को मिलेगा तो आप देखी रही होंगे कि इसमें कोई फर्थर कंपार्टमेंट हमें देखने को नहीं मिलता सिंपल ये एक compartment बनाया हुआ है तो अंदर जो material है दरसल वो ठीकी material है हलकी फुलकी layer है दरसल एक कपड़े की और इसमें कुछ जादा material का use नहीं किया हुआ अंदर के तरफ हमें एक MI का यहाँ पे logo गयाँ देखने को मिल जाता है तो कुछ इस तरह है का हमारे ये बैग रहता है बाकि अंदर के तरफ हमें इसमें silicone के packet मिल जाएंगे ताकि हमारा बैग मुश्चित वगड़ के खराब नहीं हो तो कुछ इस तरह है का इसमें compartment रहते हैं तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं बैग के back side में तो back side में कुछ इस तरह है का हमें looking देखने को मिलेगी और जो हमारे ये hander रहते हैं जिनको हम अपने shoulder पे hang करेंगे तो इनके अंदर हमें hulka full की padding देखने को मिल जाती है ताकि ये थोड़ा बहुत comfort रहे तो उसके बाद दोनों हमें hanger में एक padding देखने को मिल जाती है ये इस पे एक हमारे जो shoulder पे हम back को hang करते हैं उसको adjust करने के लिए एक adjustment बनाई हुई है जिससे हम अपने back की length ज़्यादा या कम कर सकते हैं तो उसके बाद उपर की तरफ से back को hang करने के लिए यहाँ पे एक hanger दिया गया है ताकि हम इस back को असानी से hang कर पाएं अलाकि जो यह hanger है वो एक कपड़े की पट्टी है अगर हम इसमें 11 किलोगेट रखकर इसको carry करेंगे तो यह थोड़ा हमारे हाथों में चूएगा तो यहाँ से यह मुझे अच्छा नहीं लगा बादी जो इस back की capacity है तरसल रहती है 11 लेटर तो अब हम इसमें laptop place करके देखेंगे कि हमारा laptop 15 इंच है तरसल वो इसमें आता है या नहीं कोई books वो गयरा भी डाल के देखेंगे तो चलिए मैं इसको open कर लेता हूँ तो मैं ले लेता हूँ अब laptop तो मेरे पास यह laptop है दरसल 15 इंच है तो मैं इसमें रख देता हूँ पाफी लोगों का confusion रहे रहेगा कि laptop इसमें आए गया नहीं दरसल इसमें 15 इंच लेप्टोप नहीं आएगा तो 14 इंच लेप्टोप मेरे खाफ से इसमें सही से सैट आ जाएगा बाकि मैं आपको सुझेश्ट नहीं करूँगा कि आप इसमें laptop रखें क्योंकि इसमें हमें इतनी जादा safety नहीं देखने का मिलती नीचे की तरफ भी halki full की parody देखने का मिलती है अगर हमारा बैग हम कहीं से हलकी full की उचाई से गिर जाता है तो laptop को लुक्सान हो सकता है तो चलिए भूम ले ले लेते हैं एक A4 size का register तो कुछ इस तरह हमारे पास यह register है A4 size आगे लिका हुआ है तो इसको हम असानी से अपने back के अंदर रख पाएंगे तो copy को रखने के बाद कुछ इस तरह हैं से हमें लोग देखने को मिल जाती है दरसल थोड़ा सा हमें उपर की तरफ से size देखने को मिल जाता है या फिर space देखने को मिल जाता है तो अब हम इसको बंदर के असानी से इसको use में लग सकते हैं तो हम बात कर लेते हैं कि किस तरह के परपस के लिए हम इन बैग को यूज में ला सकते हैं तरसल अगर हमें कहीं ट्यूशन पर जाना हो या फिर हल्का फुल का समान ले जाना हो तो उन तरीके के लिए ये बैग है काफी अच्छा हो सकता है लेकिन अगर हमें कहीं पर school में लेगे जाना हो, bag तू वहाँ पर हम इसको नहीं लेगे जा सकते अगर हमारे पास काफी जैदा books हो, laptop के लिए नहीं हम इसको यह उar मेला सकते हलके होलके काम के लिए, या फिर daily routine में हम अगर कुछ समान केरी करते हैं उन काम के लिए ये बैग काफी फायते मन रहता है अगर मैं बात करूँ यहाँ पर जो इन्होंने डिजाइन बनाई हुए है दसल इसमें कोई कीचेन नहीं मिलता जब कि जो MI के कोई और बैग है जो भी इन्होंने मोडे लोच के हुए है उतमें हमें कीचेन देखने को मिल जाता है जब कि इसमें एक रस्य बांदी हुई है जिस पे गांट लगाई हुई है तो इस तरीके से हमें इसकी कीचेन देखने को मिल जाते हैं तो मुझे काफी अच्छे नहीं लगे तो मैंने आपको अवराल बता दिया आगे इस तरह का यह बैग रहता है तो चलिए अब हम इस बैक पैक को अपने शोल्डर पर लगा के दिखा देता हूँ कि किस तरह की लोगिंग आपको मिलेगी तो कुछ इस तरह से आप इसको आगे तरफ रखकर बैट को यूज मिला सकते हो तो कुछ इस तरह की लोगिंग आपको मिलेगी तो मैं अब इस बैक से क्वीक अक्सेस के थूँ यानि कि इसमें एक जिप दी गई है वहां से असानी से कोई भी इसमान निकाल के यूज मिला सकते हूँ तो अब हम इस बैक को बैक साइड में लगा के यूज की देख लेते हैं कि किस तरह हैं कि हमें लोकिंग मिलेगी ये बैग किस तरह हैं का रहता है तो कुछ इस तरह हैं से हम इस बैक बैक को असानी से यूज मिला सकते हैं जादा बड़ा साइज इसका दरसल नहीं है तो हमें छोटा ही साइज इस पैक का देखने को मिल जाता है तो वैसे तो आपको पता लग गया होगा कि ये बैग आपके लिए बेनिफीशिल है या नहीं तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसकी प्राइजिंग के बारे में दसल इसका प्राइज रहता है 249 रुपए इसकी ओफिशिल वैब साइट पर उसके बाद अगर आप इस बैग को खरीदते हो तो 50 रुपए आपको डिलीवरी चैर्चिस पेक करने पड़ते हैं तो हमें ये बैग मिलेगा 300 रुपए का तो क्या हमें 300 रुपए में ये बैग ख ठीक है तो ये बैग अच्छा रहेगा अगर आप कोई लोकल परसन है या फिर कोई आम आदमी है जिसको ब्रैंड से कोई मतलब नहीं है तो मैं कहूंगा उसके लिए बैग अच्छा नहीं है क्योंकि वह सो रुपए एक्स्ट्रा डाल कर कोई मार्गिट से बैग खरीद ले करते हो या फिर इस बैग में कुछ डिटेल में कुछ छूट जाता है तब भी आप कमेंट कर देना तो इसका मैं आपको अंसर दे दूंगा वैसे आपको पता चल गया होगा कि किस तरह का ये बैग रहता है तो आपका इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत आप देख रहे थे दी म्यूजिकल हैकर और हसते रहे हसाते रहे